दोस्तों आज की बात की जाए तो आज कुछ ऐसा मुवमेंट रहा USD-NR के अंदर जैसे कि मैंने कल बताया था कल हमारी एंट्री बिल्कुल यहाँ पर हुई थी चाहते हम रुख सकते थे लेविल जो है कल के लेविल की बात की जाए तो same वही exact level था बट वहां तक वह आया नहीं बट आज ही आने की काफी कोशिश की इसने आज की बात की जाए तो आज यहाँ पर market खुली तो उस condition में अगर कोई भी इंसान मेरे साथ भी जुड़ा है या फिर वो खुच से भी कर रहा है सबसे पहली बात है क्या कोई इंसान यहाँ पर P को sell करेगा या यहाँ पर C को sell करेगा या यहाँ पर counter trade लेगा ठीक या यहाँ पर buy trade लेगा यह चीजे हम लोगों को पताओ निचे यह तो यहाँ पर सबसे पहली बात आती है अगर market हमारे higher range की तरफ खुली है माल लीजिए resistance zone count करें और यह support zone तो resistance के पास जब market खुलती है तो हमें ध्यान रखना होता है कि हम क्या क्या कर सकते है सबसे पहली चीज है हम लोग यहाँ पे CE को sell करके चल सकते है छीक, market अगर sideways भी हो जाए और अगर market नीचे गिर जाए जो कि high probability है कि भाई आज ही अपने resistance zone के पास है तो support zone के पास आने का chances ज़ादा होंगे तो उस condition में अगर मैंने CE को sell किया है एक higher price पे और जब मैं शाम के समय उसको खरीदूँगा lower price पे तो मुझको वाँ पे short sell का profit देखने के लिए मिल सकता है तो पहली चीज हम क्या कर सकते है यहाँ पे पहली चीज हमारी हुई कि हम इसके साथ में CE को sell करके चल सकते है ठिक है तो पहली चीज तो हमारी यह account होगे दूसरी चीज हमारी जो count होगी कि हम क्या कर सकते हैं, क्या हम यहाँ पर buy करके चल सकते हैं, तो मेरे इसाब से कोई property होगा जो यहाँ पर इसको buy करने की कोशिश करेगा, क्यों कोशिश करेगा जब उसको पता है कि आज की बात की जाया, आज market नीजी जा सकते है, support zone मेरा इस level क आसपास है, तो उस condition में यह बात ध्यान रखे कि वहाँ पर कोई भी buy position अक्टिवेट नहीं करेगा, तो common सी बात है, यह चीज भी नहीं की जा सकती, third point आ जाता है कि यहाँ पर क्या करना चाहिए, क्या यहाँ पर कोई basically PE को sell करेगा, PE को sell कब किया जाता है, अगर यह candle जोती यहाँ की बजाए, यहाँ खुलती, तब हम यहाँ पर PE को sell करते और एक अच्छा profit gain करने की कोशिश करते हैं, बचा क्या counter trade, जो कि मैं खुद भी use करता हूँ, आपको बताता भी रहता हूँ, counter trade का सबसे पहला logic यही आता है, पहला logic तो यहाँ लॉजिक तो यह है, कि माल ल जो कोई इंसान था, उसने क्या किया, entry की और अपने target तक क्यों ने क्या किया, उन्होंने यहाँ पर इसको sell से बान दिया, तो मान लो, अभी की बात करें, तो यहाँ पर क्या कर सकता है, यहाँ पर हमें दिख रहा है कि market अभी यहाँ तक आने के high probability थी, तो उस condition में, अगर क trade वो है, present मत में चाहिए, तो present में भी कर सकता था, कोई दिक्कत की बात नहीं है, होने वाले हैं यहाँ पर क्या था, high chance थी, कि यह वापस उपर से नीचे की तरफ अपने इस zone पर आये, तो उस condition में हम क्या करते है, यहाँ पर sell वाली trade के साथ में profit बुक करते है, और buy वाली trade में, जो हमको loss दिख रहा है, वाँ पे, उस loss को नीचे से उपर तक लिए जाने के छोड़ देते हैं, तो यह नीचे आके average कर लेते हैं, common सी बात है, main चीज़ है, गांदी जी जाने नीचे है, वो जाते है ना, यहाँ से, अभी मैंने यहाँ पर 100 lot का लागे रखा हुआ था बढ़ अभी तक के cancel नहीं हुआ है, I think order, यहाँ पर दिखा देता हूँ, अभी की बात करें, आज का जो profit यहाँ पर छोटा से एक book किया गया, जिसमें की like 3000 की आसपार्स का profit यहाँ पर है, और JPY के अंदर अभी 6500 का profit continue हुए है, पहले यह sell position में था, फिर नीचे से 55, 13, 35 प यहाँ से भी उपर की तरफ आएगा, तो यहाँ पर आने पर wait किया जाएगा, then USGNR की बात की जाए, तो USGNR में कुछ इस तरीकी की बात की जाती है, euro की बात की जाए, तो euro का भी एक जो range था, उस range था, उस range था, वहाँ तक count नहीं हुआ, छीक है, तो यह सारी चीज़े ह हुई, अब यहाँ पर बात आजाएगी, कि अगर मुझे यहाँ पर काम करना है, तो भाई, काफे सारे लोग देख रहे होंगे, कि मैंने कल भी दिखाया था आपको, कि यहाँ पर आप देखो कि 50 lot के अंदर है, 30 lot है, मैंने यहाँ पर इसको आवरेज क्यों नहीं किया, या common से चीज़ है, यह level है, तो यह इस particular range तक आना चाहिए, अभी की बात करें तो बिल्कुल आलग हटके, बिल्कुल आलग हटके यह काम हो रखा है, और इस condition में high probability है, कुछ दिन के अंदर यह वापस, यहाँ पर मुझे देखने के लिए मिले, और उस जगा पर, अगर मैं यह यहाँ पर ही exit कर जाता हूँ, या फिर यहाँ पर मैं अभी, मैंने sell किया हुआ है, और सोचो मैं यहाँ पर buy position create कर लेता हूँ, और कल यह वापस यहाँ gap down खुल गया, तो मुझे जो खुशी होने वाली थे उससे दाद दुख होगा, तो यहाँ पर मैं इसको भी wait कर सकता मेरे पास time है, तो मैं नीचे तक अराम से wait करूँगा, और यह इस particular range में जब आएगा, तब ही मैं यहाँ पर अपनी position को बाढ़ने की कोशिश करूँगा, ठीक है, तो यहाँ पर यह exceptional case कह सकते हो, कि अचानक से movement होती है, यह GBP या फिर euro के अंदर हो जाती है, तो कोई डरने नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि मेरा वो लेवी लवी तक आया ही नहीं है, जहाँ पर मैं इसको average करना चाहता हूँ, आप यहाँ पर notice करोगे, तो इसके अंदर भी movement जो है, वो ऐसी ही होती है, like 1 रुपी उपर चला गया, आज यह 50 पैसे नीचे आ गया, कल आप देखोगे, त चार दिन बात देखोगे, तो यहाँ पर दिखाए देगा, तो इस जगा से डरने की कोई भी जरुवत नहीं है, तो अभी के बात करें, जो final profit हमें यहाँ पर देखने के लिए मिला अभी तक के, अभी केवल क्या है, भी 16 तारीक है, अभी बात करें पूरे महीने की, तो मैं नवंबर मन्त चूज कर लेता हूँ, currency, और नवंबर मन्त मैंने चूज किया, और टोटल जो यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा, अपरोक्स 96,000 की आसपास का, यहाँ पर भी profit दिखाए दे रहा है, अब बहुत सारे लोग भी कहेंगे, भई, यह minus भी तो है, tension मतलो, यह green ह बंदोने वाला है, तो डरने के ऐसी कोई बात यहाँ पर नहीं आती, रही JPY के, तो JPY भी green ही है, आज भी बात करें, तो यहाँ पर 9,000 की आसपास का profit add होगा, तो अपरोक्स कह सकते हो, 1,6,000 का profit यहाँ पर final हमें देखने के लिए मिलने वाला है, तो उस condition में 1,6,000 हुआ, and minus की बात करें, तो दोनों को मिला कर देखें, तो एपरोक्स 1,50,000 की आसपास का minus है, 40,000 का, उसको green खड़ा कर दिया जाएगा, reason है, euro की बात की जाए, यह अभी भी downtrend में ही है, GBP की बात करें, तो यह तो already downtrend में ही है, चीक, जैसे इनके trend change होते हैं, तो मैं सबको update भी psychology, आप यहाँ पर notice करोगे, कि अगर मैं अभी यहाँ पर 50 lot की बजाए, 100 lot कर देता हूँ, तो मेरा जो average selling price है ना, वो 88 से उपर हटके, like 88 से उपर हटके, और 90, 36 के बीच में जाके आधे पर आकर रुख जाएगा, मतलब 89 point something आकर रुखेगा, तो बहुत ही easy way में हम इसको cover क कर सकते हैं, कोई ऐसा डरने की बात यहाँ पर count नहीं होती, इसी तरहीं के से GBP की बात करें तो इतो केवल 30 lot हैं, और मैं जान बूच कर वेट किया, और सबसे जुरूर बात है, यह 1 rupee की moment, 1.5 rupee की moment, within a day में हुआ, इस कारण यह हमें loss यहाँ पर देखने के लिए मिला, औ अब मैं आपको एक चीज समझाता हूँ, यहाँ पर थोड़ा सा देर में strategy के बारे में बात कर रहा हूँ, reason है ताकि जो genuine लोग थे न, वही लोग यहाँ पर यह बात सुन पाए, जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, देखिए अगर आप लोग जॉब करते हो, देखो मैं आ 500 से 1000 रुपे कमाने के लिए, 500 से 1000 रुपे कमाने के लिए, आप क्या कर सकते हो, option selling कर सकते हो, option selling करने के तरीका मैं बहुत simple बता रहा हूँ, काफि सारे लोग ऐसे होंगे, जो यहाँ पर काफि जाते complicated चीज़े करना prefer करेंगे, मैं आपको इतनी बात बोल सकता हूँ, आप morning म चेक करो, NSE का data, चेक करो कि हमारा support strong है या resistance strong है, अगर आपको दिखता है कि support and resistance के ओपर, दोनों जगा पर open interest same है, तो common सी बात है, क्या मतलब है कि market sideways है, common सी चीज़ है, अगर resistance हमारा कह सकते हो weak है, तो उस condition में high probability है कि market आज ऊपर की तरफ भाग जाएगी, अगर हमारा support weak है तो high probability है market नीचे की तरफ भाग जाएगी, अगर इतनी भी चीज़ आप चेक करके ना, केवल और केवल option selling कर लेते हो currency market में, तो दिन के 500 या 1000 कमाने में कोई बहुत बड़ी बात नहीं होती, यह बात ध्यान रखना, अब जैसे यहाँ पर example की तरफ बताना चाहूंगा, माल यहाँ पर माली जी 83.25 है तो आप 84 या 83.50, like 83.50 की CE को आप sell करके चल सकते थे, और high probability थी कि यहाँ से movement नीचे की तरफ आनी चाहिए, और मैं एक चीज़ और बोलना चाहता हूं, जो लोग अभी मेरे साथ में बहुत दिनों से जुड़े हैं, like USDNR में काम कर रहे हैं, उनक इसान पैसा कमा कर जाता है, यह बात ध्यान रखना, बिना कुछ करे भी कमा कर जाता है, जैसे यहाँ पर देखो, मैंने 100 लोट में 84 की call को शॉट किया था, 100 लोट में 84 की, like अभी December मन्त देखो के ना, तो 83.28 चल रही है, और यहाँ पर नुकसान होने की probability ना के बराबर, क् मतलब ईनी होता है, कि मैं surety दे रहा हूँ, ना के बराबर मतलब मेरी strategy की हिसाब से जह मैं काम कर रहा हूँ, मेरे हिसाब से वो ना के बराबर है, आपके हिसाब से हो सकता है, कि उसके अंदर कुछ भी हो सकता है, आपकी choice है, तो आप देखो कि यहाँ पर क्या हुआ, 0.0800 पे मैंने 0.0800 पे मैंने इसको sell किया था, 0.0700 पे मैंने एक limited dot आके रख दिया, कि भाई मेरा जब आए, मेरा target आजाए तो हट जाना, तो 1000 रुपीज का profit मुझे without like कोई extra, like mind लगाने की बजाए, मुझे यहाँ पे मिल गया, और अगर यह नीचे की तरफ चलना है, हैसी चालू हो जाता, then definitely मुझे यह morning में ही मिल जाता, अभी तक की जरुवत ना पढ़ती, आप एक चीज़ notice करो, मैंने morning में 0.0800 पे मैंने morning में इसको sell किया था, जब price यहाँ पर था, price उपर भी आया, ठीक है, मैंने 100 lot के buy करने के लिए लगाए हुए थे, तो यह 700 के बजाए, अराम से मुझे यहाँ पे like 0, 300 पे दिखाई देता, और मुझे easily यहाँ पे कह सकते हो, approximately 5000 रुपीज के आसपास का profit देखने के लिए मिल जाता, चीक है, 5 पैसा इस तरीके से भी आप options के अंदर काम करके, बहुत इजली काम कर सकते हो, काफी सारे लोग कहेंगे, भाई, हमारे पास पैसे नहीं है, मैं आपको इतनी बात बोलना चाहता हूँ, जब पैसे नहीं होते है, तो इसका मतलब है, कि आपके पास opportunity है, कि आप experiment करो, क्योंकि खोने के लिए तो आपके पास अल्रड़ी कुछ है नहीं न, common सी चीज लगा सकते हो, अगर आप इतना इपी बुद्धी लगाते होगी, यहां से लेके, यहां तक के बीच में मैंने क्या किया, CE को sell कर दिया, मैंने यहां पे PE को sell कर दिया, दोनों तरफ से पैसे आने तैह है, अगर market sideways रही, तो दोनों तरफ से पैसे कमाओगे, market एक तरफ माल लो, नीचे की तरफ गिर गई, PE की तरफ आ गई, तो CE से जो पैसा कमाया, वो अच्छी बात, नीचे की तरफ आके average कर दो, average करके game play कर सकते हो, इसी तरीके से अगर नीचे से उपर की तरफ चली गई, तो PE के अंदर पैसा कमाओगे, और CE के अंदर अगर माल लीजे loss दिख रहा है, तो उसको average कर दो, वहाँ पर जाके अपनी position को बान सकते हो, common से चीज़ है, ये बहुत जादा complicated चीज़े है ही नहीं, लोगों ने इसको complicated इसलिए बनाया वा है, ताकि आम जनता के वल option buying के अंदर काम करती रहे, बाकी और कोई इसके पीछे reason नहीं है, तो इस चीज़ आप देख सकते हो, बाकी रही बात देखो काम करने का तरीका, बाई मेरे काम करने का तरीका बड़ा simple सा है, ये basically एक loss है, बाकी यों के अंदर अभी 6, 7 दिन के अंदर, आप्रोक्स 96,000 दिखा रहा है, और अभी इतना ही दिन और बचे बाएं, trading days की बात करें, तो हमारा main target क्या रहेगा, इसको neutral करना, और neutral करके अपरोक्स अभी 50,000 के आसपास का, और profit यहाँ पर gain कर लेना, चिक है, तो ये तरीका रहने वाला है काम करने का, आप काफे सारे लोग कहेंगे, आप अपने trade दिखा देते हो, ये कर देते हो भाई, क्या करना चाते हो, क्या दिखाना चाते हो, common सी बाते हैं, मैं अपना bank statement ठोड़ा ना दिखाऊंगा, common सी चीज़ है, trade book आपको show की, कैसे काम करना है, वो show किया, अब अगर आप कह रहे हो, कि मैं तो 10 lot से काम करता हूँ, मेरा तो इतना बड़ा profit बनी नहीं सकता, भाई, वो आपकी psychological mistake है, जब आप 10 lot से, सोचो जितनी चाय में चीनी डालोगे यार, उतना ही तो आपको मीठा बनेगा ना, आप यहाँ पर अगर सोच रहे हो, कि मैं भी 100 से करता, तो 100 से करने की बात की जाएगी, तब ही वो profit आता है, कोई कहने लगा, मैं तो 10 lot से काम करके, क्या मैं इतना बना सकता हूँ, not possible मेरे भाई, यह चीज आपको समझनी है, कि पैसे कमाने के लिए, थोड़े बहुत पैसे तो चाहिए ही चाहिए होंगे, फिरी में यहाँ पे कुछ भी नहीं मिलता, यह चीज दिमाग में बिठा लीजिए, अगर आप बिजनस करने जा रहे हो, तो बिजनस करने जा रहे हो, not like charity करने जा रहे हो, कि मैं समाज सेवा करने जा रहा हूँ, वो करना है तो politics में उतरो, यहाँ पर अगर आप काम कर रहे हो, share market में, तो share market में, पैसे के इलावा, पैसे के इलावा कुछ भी नहीं होता है, ठीक है, पैसा ही आता है, और पैसा ही जाता है, simple, straightforward अगर आपको बोलो तो, ठीक है, यह है काम करने का तरीका, यहाँ तक कि बाते clear हो गई होगी, तो बहुत अच्छी बात, नहीं clear होगी तो को और भी अच्छी बात, कोई दिक्कत नहीं है, बात की जाए किसी के mind में कोई question है, तो आप क्या कर सकते हो, इस number में message कर सकते हो, यह तीनो number मेरे ही है, maximum इस number पर message किया कीजिए, ताकि आपको तुरंथ reply मेरे, वहाँ से आपको एक message आएगा, तो आपको एक form दिया जाता है, इस form को आप fill कर सकते हो, ठीक, बाकी नीचे मैंने description में, अपनी website के link दी है, जो की है explosive trades.in, आप check कर सकते हो, pin comment में और description में, दोनों जगर पे डाली है, यहाँ पर आप easily join कर सकते हो, join करने के बाद में, आपको काफे सारी चीज़े update मिलती रहती है, उसको आप continue देख सकते हो, ठीक है, so मिलते है next important वीडियो में, इसी के साथ मैं आज की वीडियो बंद करते हैं, I wish यहाँ तक की बाते clear हो गई होंगी, बाकी चीज़े जो हैं धीमे धीमे में आपको एसको explain आपको कर दूँगा, main चीज़ है, गांदी जी जाने नहीं चाहिए, जाए नीचे pin comment में, और यहाँ पर join होकर आगे continue कीजिए, ठीक है? झाले चाहिए,